वीडियो को स्टार्ट करने से पहले पहले के कुछ सेकंड बकवास करना चाहता हूं, क्योंकि शायद ये आपके लिए बकवास हो सकता है, क्योंकि इंडियन आइडल के जो फ़ैन है वो अंधभक्त हैं। तो चलो यार, मैं बताना चाहता हूं उस बंदे के बारे में जो कि सवाई भट्ट है, जो कि राजस्थान के किसी गांव से बिलोंग करता है। आप उसका टैलेंट दिखाने के बदले में आप उसके बारे में ये बता रहे हो कि वो भाई साहब ने दुनिया में पहली बार मतलब देखा है लोगों को कांटे छुरी से खाते हुए। उसने पहली बार अपनी दुनिया में ये एक्सपीरियंस किया है कि यहाँ पे सारी चीज़ें रिमोट से ऑन और ऑफ होती है। माना कि इंडियन आइडल अपने कंटेस्टेंट को बहुत अच्छे रूम और बहुत अच्छी लाइफस्टाइल देती है जब तक वो उस शो में होते हैं, पर इसका मतलब ये नहीं है कि आप उनके डाउन टू अर्थ होने का इस तरह से मजाक उड़ाओ, क्योंकि जजेस इन सारी चीज़ों को देख करके हंस रहे थे। अब मुझे ज़रा ये बता दो कि इंडिया के कितने प्रतिशत लोग जो है ऑमलेट को कांटे और छुरी से खाते हैं, और वहाँ पे जो कंटेस्टेंट जिस तरह से खुद को बिहेव कर रहे थे, वो भाई साहब का भी यही कहना था कि हम लोग जैसे ऑमलेट कांटे और छुरी से खाते हैं, इनको नहीं आता तो हम लोगों ने सिखाया है। Great work. तो चलो यार, अब आते हैं मेन टॉपिक पे। सबसे पहली बात यार, आप लोग वीडियो देखते हो, दबा कर देखते हो, लाइक दबा के ठोकते हो, जो कि दिल से बहुत ज़्यादा खुशी होती है कि मेरी मेहनत और मेरी डेडिकेशन को इतना ज़्यादा पसंद किया जाता है। लेकिन प्लीज़ यार, चैनल को सब्सक्राइब भी कर लिया करो ताकि मुझे नेक्स्ट वीडियो बनाने में ज़्यादा से ज़्यादा मतलब खुशी हो। पिछले सीजन में मैंने देखा था रोहित राउत और हिंदुस्तानी, नहीं हिंदुस्तानी भाव नहीं, सनी हिंदुस्तानी। पिछले सीजन में हम लोगों ने देखा था सनी हिंदुस्तानी और रोहित राउत। रोहित राउत की स्टोरी जो थी वो सबको पता है, वो एक वर्सेटाइल सिंगर है और सनी हिंदुस्तानी एक बूट पॉलिशर। ठीक है, बाय the way, किसी ने इंटरव्यू देखा था क्या सनी हिंदुस्तानी को? ऐसा लग रहा था कि मानो रानू मंडल के भाई साहब हो। हाँ, मतलब जीतने के बाद में जिस तरह से एंकर से वो बात कर रहा था, जैसे कि वो सालों से स्टार बना हुआ है और कुछ और ही दुनिया में जी रहा है। तो सवाई भट्ट की अगर बात की जाए, he is a folk singer, ठीक है, अच्छा है, बहुत ही अच्छा है, और उनका मजाक उड़ाना सबसे पहले बंद किया जाना चाहिए। अब इनके सामने में अगर मुझे कोई दिख रहे हैं कॉम्पिटिटर जिसको हराया जाएगा, बहुत ही प्यारे तरीके से, बहुत ही प्यार से, दुलार से इनको हराया जाएगा और सवाई भट्ट को जिता दिया जाएगा because of behind the scene of गरीबी। हम्म इनकी गरीबी के अंदर में हर वो चीज़ मतलब इनको दिखाया गया कि जिस हमाम में जाकर के, जिस बाथ टब में जाकर के हम लोग नहाते हैं, भाई साहब वहाँ पे जाकर के मुंह धोते हैं। भाई ये उनकी सिंप्लिसिटी है, अब उसको इसका कहानी बना करके सामने मत रखो। मैं अब बात करना चाहता हूँ भाई इस भाई साहब के बारे में जो अपना इंटरव्यू छोड़ करके यहाँ पे आकर के गाना गाए हैं। हैट्स ऑफ this person कि इस बंदे ने अपने जॉब को नहीं अपने पैशन को चुना, और इस बार जो इन्होंने परफॉर्मेंस दिया, ये परफॉर्मेंस शायद दुनिया का सबसे बेस्ट परफॉर्मेंस था और इंडियन आइडल का हिस्ट्री तो सच्ची में बदल दिया इस बंदे ने, क्योंकि हर एक बंदा उठ करके नाचने लग गया था। पहली बात, इन्होंने गाया उड़ी उड़ी, और वो जो उड़ी उड़ी जो गाना गाया, उस उड़ी उड़ी गाने के एंड में ऐसा लगा गाना ख़त्म हो गया, लेकिन ये हमेशा के जैसे ट्विस्ट फिर से ले आए और एंड में जो है दूसरा गाना स्टार्ट कर दिया, जिसके बाद से Neha Kakkar, Himesh Reshamya और Vishal Dadlani तीनों के होश उड़ गए और तीनों स्टेज पे आकर के नाचना शुरू कर दिए। And the hats off for this बंदा कि इस बंदे ने सीधा मुंह पे कह दिया कि मेरी लाइफ सेट हो गई।
हम्म अब देखो इसके अंदर में सार्काज्म था या सच्ची में वो हम्बल था मुझे नहीं पता, लेकिन इस बंदे ने जो भी कहा है as an artist that's a great thing, क्योंकि आशीष जिस तरह से गाता है मुझे नहीं लगता आशीष जीतने के लिए गा रहा है। आशीष के परफॉर्मेंस के टाइम पे एक चीज़ ध्यान देना कि वो गाने के समय में किसी की परवाह नहीं करता और ना ही वो किसी भी नोट का परवाह करता है कि नोट ऊपर जा रहा है या नीचे। मतलब ये बॉर्न स्टार है और एक परफॉर्मर है बॉस। जिस तरह से ये अपने डांस स्टेप दिखाते हैं बॉस, इट्स हिलेरियस. लेकिन मुझे ऐसा लगता है कि इस सीज़न के एंड होते होते तक टॉप टू में यही दोनों रहने वाले हैं। वैसे टॉप टू तो होता नहीं है, टॉप थ्री होता है। मतलब ये है कि ये रोहित राव के जगह ले लेंगे और सनी हिंदुस्तानी की जगह सवाई भट्ट लेंगे। लेकिन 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 इन सारी चीज़ों के बीच में एक चीज़ को हम सब भूले जा रहे हैं और वो है Pawandeep Rajan. पवन का जो परफॉर्मेंस था, मेरा ध्यान सिर्फ और सिर्फ उसकी उंगलियों पे थी। जिस तरह से वो पियानो को प्ले कर रहा था और जिस तरह से गिटार को प्ले कर रहा था। बॉस, कहा जाता है कि सिंगर हर एक चीज़ कर सकता है, मतलब कुछ ही सिंगर ऐसे होते हैं और हर सिंगर हर चीज़ नहीं कर सकता। क्योंकि अगर बात की जाए सोनू निगम की या फिर बात की जाए अदनान सामी की, ये दोनों सिंगर ऐसे हैं कि इनको इंस्ट्रूमेंट के साथ में खेलना ऐसा लगता है कि यार बच्चों के साथ खेल रहे हैं। तो भाई पवनदीप के बारे में लास्ट वीडियो में बार बार बोला गया और मैंने इस बार नोटिस किया कि सीरियसली पवनदीप रंजन जो है, जो कि नेपाल से बिलोंग करते हैं, क्या गाते हैं यार। और हाँ, हो सकता है कि ये अरिजीत सिंह की जगह को छीन ले, पर ऐसा होगा नहीं यार, क्योंकि वो भाई दर्द भरा आत्मा है और ये हैप्पीनेस वाली स्माइल है। हाँ, दोनों के बीच में थोड़े डिफरेंस तो रहेंगे। अब बात करते हैं यहाँ पे एक ऐसे बंदे की जो कि नूडल्स वाले बाल के साथ में आते हैं और हमें दो मिनट में नूडल्स खिला के निकल जाते हैं। मजाक कर रहा हूँ। इनकी बात अगर मैं करूँ भाई, तो ये भाई साहब जो है क्या गाते हैं, मतलब क्या गाते हैं। इनकी आवाज़ में वो दर्द है जो कि हर एक सिंगर के अंदर में होना चाहिए, क्योंकि जब वो हैप्पीनेस वाला गाने को छोड़ करके जब कोई सैड सॉन्ग या फिर बीजीएम देने वाले हों तो वो दर्द उनके म्यूज़िक और उनकी आवाज़ दोनों में आनी चाहिए। और यहाँ पे फर्स्ट टाइम मैंने ऐसा देखा कि Vishal Dadlani और एचआर जो है कुछ अलग ही तरह से पेश आ रहे हैं। हाँ बिल्कुल, क्योंकि एचआर ने थिएटर राउंड और ग्रैंड प्रीमियर से पहले ही भाई साहब ने गाना गवा लिया। हाँ, एचआर ने जो है इस बंदे से पहले ही गाना गवा लिया और वो गाने का जो पहला एक लाइन था दिल को छू गया। I am eagerly waiting for this song कि ये गाना कब रिलीज़ होने वाला है। और एचआर ने शायद सोच लिया है जो भी बंदा वायरल होगा, जिस बंदे में भी थोड़ा टैलेंट दिखेगा, उसके साथ हम खड़े होंगे।